जब रक्षक भक्षक बन जाए तो राजस्थान की महिलाएं जाएं कहां? एक महिला है, बड़ी नेता है, प्रियंका वाड्रा, उन्होंने नारा दिया था लड़की हूं लड़ सकती हूं। चूंकि मैं खुद राजस्थान से ही आ रहा हूं, राजस्थान की सड़कों पर तो महिलाएं पूछती है प्रियंका वाड्रा जी से कि लड़की हूं, महिला हूं, तो क्या बच सकती हूं? और यह सवाल इसलिए जायज हो जाता है क्योंकि आज जिस प्रकार की घटना दौसा से सामने आई है, एक 4 साल की दलित बच्ची के साथ एक police sub inspector Rajasthan police का बर्बरतापूर्वक बलात्कार करता है और ऐसा घिनौना हैवानियत भरा कृत्य करता है, और इस पर राजस्थान की सरकार तुरंत कार्रवाई करने के बदले, जैसे कि उनका आमतौर पर रवैया रहता है, अपराधी बचाव में लग जाती है। आज जिस प्रकार से यह दौसा से घटना सामने आई, आप ही लोगों के माध्यम से पता चल रहा है कि किस प्रकार से वहां पर एफआईआर तक दर्ज नहीं की गई, जबकि यह मामला छोटी सी बच्ची के साथ बलात्कार का मामला है, पॉक्सो का मामला है। एफआईआर दर्ज तब तक नहीं होती जब तक कि Bharatiya Janata Party के नेता, कार्यकर्ता जनता के साथ जाकर प्रदर्शन करने लगते हैं। फिर एक आध कॉस्मेटिक बयान आ जाता है डीजीपी की ओर से, पुलिस की ओर से कि कार्रवाई की जाएगी, हम इस सब इंस्पेक्टर को बर्खास्त कर देंगे, परंतु तत्काल रूप से उसे सस्पेंड भी नहीं किया जाता जब तक कि Bharatiya Janata Party और वहां के जनमानस इसको उठाते नहीं है, इस विषय को बोलते नहीं है और कहते नहीं कि क्या चल रहा है। और केवल यही नहीं, जो पीड़िता है उनके पिता को, उनके परिवार के साथ अभद्रता करना और पीटने का काम भी किया जाता है वहीं के लोगों के द्वारा, पुलिस के द्वारा। ये मीडिया के और अखबारों के हवाले से ये बात सामने निकल कर आई। और यहां तक कि जो अन्य पुलिस कर्मचारी थे, जो 2 और कांस्टेबल थे, बताया जा रहा है, जिन्होंने इस सब इंस्पेक्टर को मदद की साक्ष्य मिटाने के लिए, उन पर भी अभी तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है।